जो के शुरूआत होते ही सबसे पहले दिखता है कि अभिषेक मनीशा की नकल कर रहे हैं वहीं आज घर में एक नए महमान की एंट्री होती है जो कि है अर जे महवश अभिषेक फिर से ऐलविश से कहते हैं कि वो उनकी जॉर्नी को कमजोर मानते हैं अबिशेक और एलविश के बीच फिर से इस बात को लेकर चर्चा होती है कि कौन जीतेगा और किसे जीतना चाहिए आज जे महविश सभी से नाम बताने के लिए कहती है जो उन्हें लगता है कि काबल विनर है चब एलविश ने कहा कि अबिशेक टॉफिक के हगदार है और वो भाईचारे में दृता से विश्वास रखते हैं इस बीच अबिशेक बताते हैं कि वो एलविश को विनर बनाना चाहते हैं लेकिन अगर वो उनकी जर्णी के बारे में बात करें तो मनीशा जादा मजबूत कंटेस्टेंट रही है दूसरी और बेविशेक जीता है तो एलविश दिल से खुश होगा मेविश के आने पर उन्होंने सभी से एक मज़िदार टास भी कराया उन्होंने सब को आकर कुछ ना कुछ अपनी जर्णी के बारे में बोलने को कहा पहले तो अलविश और मनीशा ने आकर अपने दिल की बात बताई फिर बेविका और पूजा भट ने एक दूसरे के लिए अच्छी बाते कही मेविश बीज बीच में पूछ भी रही थी कि कौन किसके बारे में क्या सोचता है इस पर सभी ने खुल कर बात की और बताया कि किसका चहरा वो बाहर नहीं देखना चाहेंगे घर में अंत में बिग बॉस एक टास देते हैं जिसमें अलविश और अभिशेक को एक ग्रूप में डाला जाता है और बेविका मनीशा एक टीम में हैं दोनों अपने अपने जिंगल्स बनाते हैं बेबी को और मनीशा आकर गाना तो गाती हैं और साथ ही डांस भी करती हैं दूसरी तरफ अभिशेक और एलविश का जिंगल काफी मज़ेदार होता है इसमें पूजा, अभिशेक और एलविश को विनर घोशित करती हैं उन्हें 2AM के चिप्स मलते हैं Entertainment के दुनिया से जुड़ी हर खबर के लिए हमारे चानल को सब्स्ट्राइब करें